दोस्तों, एक तरफ है संजू सैमसंग ट्रेंट बोल्ट, तो एक तरफ है virat kohli Faf du Plessis. IPL 2024 का Eliminator खेला जाएगा दोस्तों Royal Challenger Bangalore versus Rajasthan Royals के बीच में। रॉयल्स वर्सेस रॉयल्स होने वाला है और इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन की। साथ ही साथ दोस्तों Pitch Report आपको इस Eliminator की बताने वाला हूँ, कहाँ ये मैच खेला जाएगा ये बताऊंगा, कौन इस मैच में चलेगा, बैट्समैन बॉलर कौन से चलेंगे, ऑलराउंडर्स कौन से चलेंगे ये भी बताऊंगा। शुरू करते हैं, लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस इस चैनल पे आते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Pitch Report देखते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि ये मैच कहाँ खेला जाएगा। तो ये मैच जो है अहमदाबाद में खेला जाएगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बैटिंग चलती है और मैं आपको बता दूं यहाँ पर बैट्समैन चलेंगे virat kohli और ऐसे बैट्समैन इस मैच में रहने वाले हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ जो पहले बैटिंग करेगा वो मेरे हिसाब से जो है कम से कम 200 रन तो बना ही सकता है, क्योंकि ये पिच ही वैसी है। लेकिन दोस्तों अगर ब्लैक सॉइल वाली जो है पिच यहाँ पर यूज होती है, जहाँ दोस्तों बॉल स्पिन होती है, तो थोड़ा सा मतलब कहीं ना कहीं जो है रन्स कम बन सकते हैं। लेकिन देखने वाली बात होगी कौन सी पिच यहाँ पर यूज होगी, लेकिन मेरे हिसाब से तो हाई स्कोरिंग मैच रह सकता है। बात करते हैं दोस्तों दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले हम बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की। कैनमोर और जायसवाल जो है ओपनर्स होंगे। क्यों दोस्तों? क्योंकि बटलर जो है बाहर जा चुके हैं, तो मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। और इसके बाद जो है मेरे हिसाब से संजू सैमसंग, रियान पराग और उसके बाद दोस्तों शिमरन हेटमायर को मौका मिलना चाहिए। नहीं मिलेगा मैच आप हार सकते हैं। वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कौन इस मैच को जीतेगा और कैसे जीतेगा। Rovman Powell, Dhruv Jurel, Ravichandran Ashwin, Trent Boult और दोस्तों इसके बाद आवेश खान और मेरे हिसाब से जो है युजवेंद्र चहल। देखिए दोस्तों चेंजेस तो होंगे, मेरे हिसाब से चेंजेस हो सकते हैं बॉलिंग में ही, और तो मुझे चेंजेस नहीं दिखते। बॉलिंग भी इनकी बेस्ट है, यहाँ भी मुझे ज़्यादा कुछ चेंज नहीं दिख रहे हैं। और मेरे हिसाब से एक बैट्समैन जरूर रहना चाहिए मिडिल ऑर्डर में, क्योंकि दोस्तों जितने भी मैचेस इन्होंने हारे हैं या तो मेरे हिसाब से मिडिल ऑर्डर बैटिंग की वजह से ही हारे हैं, क्योंकि इनकी मिडिल ऑर्डर बैटिंग जो है ज़्यादा चल नहीं रही है। तो मेरे हिसाब से जो है मिडिल ऑर्डर में एक बैट्समैन तो होना ही चाहिए। और इसके बाद जो है दोस्तों हम बात करते हैं रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के प्लेइंग इलेवन की। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बात करते हैं यहाँ ओपनर्स की, फैफ डुप्लेसिस और virat kohli. इसमें कोई शक नहीं है कि ये दोनों नहीं आएंगे। नंबर तीन पे दोस्तों किसे मौका देंगे ये देखने वाली बात होगी। रजत पाटीदार को मौका मिलना चाहिए। और दोस्तों अगर स्पिनर्स को इस पिच के ऊपर मदद मिलती है तो इनको तो मौका देना ही चाहिए, क्योंकि दोस्तों स्पिनर्स को अच्छा खेलते हैं तो मेरे हिसाब से इनको एक प्लस पॉइंट मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से इनको मौका देना चाहिए नंबर तीन पे। नंबर चार पे तो मैक्सवेल ही खेलेंगे, नंबर पांच पे ग्रीन, नंबर छह पे दोस्तों लोमरोर, नंबर सात पे दिनेश कार्तिक, नंबर आठ पे शर्मा, नंबर नौ पे दोस्तों मेरे हिसाब से जो है खेलने चाहिए लॉकी फर्ग्यूसन, यश दयाल, मोहम्मद सिराज। देखिए दोस्तों चेंजेस नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ जो है मोमेंटम सबसे बड़ी बात है और मोमेंटम जो है वो आरसीबी के साथ है। और ये इसकी वजह से है क्योंकि इनकी जो है बेस्ट प्लेइंग इलेवन है ये पहले ढूंढ नहीं पाए थे, लेकिन उन्होंने अब ढूंढ ली है, तो इसकी वजह से मुझे लगता है चेंजेस नहीं होने चाहिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं Eliminator में कौन से बैट्समैन कौन से बॉलर चलेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बैट्समैन बता देता हूं, virat kohli और रजत पाटीदार इस मैच में रन्स बनाएंगे, 50 से ज्यादा रन्स दोनों यहाँ बनाएंगे। सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि यहाँ जो है मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा बैट्समैन चलते हैं, लेकिन दूसरी जो सबसे बड़ी बात है कि यहाँ जो है स्पिनर को दोनों बैट्समैन जो है अच्छा खेल रहे हैं, virat kohli और रजत पाटीदार। तो जो अश्विन का और साथ ही साथ चहल का है वो इनको आउट कर सकते हैं। वो अब टेंशन चला गया है क्योंकि रजत पाटीदार जैसे फॉर्म में है और जो सेकंड बैट्समैन है हमारे virat kohli, वो तो एक अच्छे बैट्समैन है ही। तो मुझे ऐसा लगता है ये दोनों मिलकर पचास से ज़्यादा रन बना ही देंगे। और दोस्तों मेरे हिसाब से संजू सैमसंग जो है तीस से ज़्यादा रन बनाएंगे। कैप्टन है, इस मैच में इनको चलना ही है क्योंकि दोस्तों कोई और जो है बैट्समैन चल नहीं रहा है। और दोस्तों ये सबसे बड़ा सवाल है कि और कोई बैट्समैन जो है नहीं चल रहा है, तो क्या इनका कोई साथ देगा, ये सबसे बड़ी बात है। और अगर साथ देगा तो राजस्थान रॉयल्स ये मैच निकाल सकती है। इतना आसान नहीं है क्योंकि बैंगलोर ने जैसे मोमेंटम रखा है अपने पास मैच विनिंग का, वैसा मेरे हिसाब से राजस्थान के पास नहीं है। वो तो मैचेस हारते ही आ रहे हैं, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। दोस्तों बॉलिंग में कौन चलेगा बताऊं तो देखिए दोस्तों मुझे ऐसा लगता है इस मैच में जो है बॉलिंग में जो है मेरे हिसाब से जो है यश दयाल विकेट्स लेंगे, बहुत बढ़िया है बॉलर। और एक तो एक दूसरी बात तो ये है दोस्तों कि मेरे हिसाब से जो है इन्होंने जैसा फॉर्म पिछले मैच में दिखाया, जैसा दोस्तों अब इनका फॉर्म है वो सबसे बड़ी बात है। और मेरे हिसाब से इन्होंने सिर्फ विकेट्स लेने का काम नहीं किया है, इन्होंने रन्स कम दिए हैं। बैंगलोर ग्राउंड ऐसा है दोस्तों जहां पर आप रन्स ले ही लेते हैं, लेकिन वहां भी इन्होंने जो है रन्स कम दिए हैं। तो मेरे हिसाब से जो है इनका फॉर्म है, तो मेरे हिसाब से दो से ज्यादा विकेट्स ये ले ही लेंगे। और दोस्तों साथ ही साथ जो है मेरे हिसाब से ट्रेंट बोल्ट, बड़ा मैच है, बड़े खिलाड़ी चलेंगे, ये हम सबको पता ही है। और मेरे हिसाब से ट्रेंट बोल्ट को जो है बहुत ज्यादा मतलब उन्होंने सेमीफाइनल फाइनल खेले हुए हैं। और मेरे हिसाब से तो मुझे याद आता है 2020 का फाइनल इन्होंने ही मेरे हिसाब से मैन ऑफ the match जीता था। और अगर ऐसा फॉर्म इनका इस मैच में रहता है ना तो मेरे हिसाब से जो है राजस्थान रॉयल्स मैच जीतेगी। अगर दोस्तों बोल्ट और सैमसंग इस मैच में चलेंगे तो राजस्थान रॉयल्स का ये मैच है। और दोस्तों अब हम बात करते हैं ऑलराउंडर्स की। देखिए दोस्तों ऑलराउंडर्स में जो है एक आपको मैं ऑलराउंडर बताऊंगा जो कि इस मैच में चलेगा, और वो है दोस्तों कैमरॉन ग्रीन। देखिए दोस्तों सवाल ये था कि कैमरॉन ग्रीन जो है क्या अपना फॉर्म दिखाएंगे, और जी हाँ दोस्तों जो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर छह मैचेस लगातार जीती है, ये सिर्फ एक खिलाड़ी की वजह से नहीं, ये सिर्फ कोहली की वजह से नहीं, कभी ग्रीन चलते हैं, कभी जैक्स चलते हैं, कभी दोस्तों मेरे हिसाब से यश दयाल चलते हैं, कभी दोस्तों रजत पाटीदार चलते हैं। एक बैट्समैन ने यहाँ रन्स नहीं बनाए हैं, सभी बैट्समैन ने रन्स बनाए हैं, बॉलर्स ने विकेट्स लिए हैं। तो यह सबसे बड़ी बात मुझे लगी इन छह मैचेस में रॉयल चैलेंजर बैंगलोर टीम की। तो मेरे हिसाब से इस मैच में जो है मेरे हिसाब से ग्रीन चलेंगे, तीस से ज्यादा रन्स और एक से ज्यादा विकेट्स जरूर लेंगे। अब दोस्तों हम बात करते हैं रॉयल्स वर्सेस रॉयल्स में कौन जीतेगा। सबसे बड़ा सवाल तो यही है, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स ने लीग स्टेज में जो है मेरे हिसाब से कोहली की टीम को और फैफ डुप्लेसिस की टीम को रॉयल चैलेंजर बैंगलोर को हरा दिया था। वो मैच भी मेरे हिसाब से आ ही गया था, सैमसंग बटलर की वजह से वो मैच चला गया। लेकिन मेरे हिसाब से मैं अगर बात करूं कि इस मैच में जो है कौन जीतेगा, देखिए सवाल बहुत सारे हैं और जवाब सिर्फ एक ही है, और वो है दोस्तों रॉयल चैलेंजर बैंगलोर। मेरे हिसाब से रॉयल चैलेंजर बैंगलोर इस मैच को जीतेगी। क्यों जीतेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। पहले से दोस्तों मैंने यही बात की है कि मोमेंटम सबसे बड़ी बात होती है और कंसिस्टेंसी आपके पास होनी चाहिए, जो कि इस टीम में मुझे दिखी है। छह मैच जीत गए आप, सात मैच जीत के जो है क्वालिफाई हुए आप, मतलब मेरे हिसाब से जो है आप क्वालिफाई नहीं होने वाले थे, वहां से आप क्वालिफाई हुए हैं। बैंगलोर इस मैच को जीतेगी। राजस्थान रॉयल्स के चांसेस बहुत ज्यादा है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा बोल्ट। और दोस्तों मेरे हिसाब से जो है अगर सैमसंग चलते हैं तो मेरे हिसाब से जो है ये मैच राजस्थान का होने वाला है, क्योंकि दोनों बड़े मैच के खिलाड़ी है, दोनों को चलना है, क्योंकि जायसवाल उन पर मैं भरोसा नहीं रखता, बटलर इस मैच में है नहीं, और जो बड़े खिलाड़ी है मेरे हिसाब से इस मैच में बोल्ट और सैमसंग होने वाले हैं। ये नहीं चलेंगे तो राजस्थान रॉयल्स से मैच हार जाएगी। और मेरे हिसाब से इस ग्राउंड पे तो इन्होंने एक भी मैच खेला नहीं है, तो ये सवाल रहेंगे। सवाल का जवाब एक ही रहेगा, वो है मैच। और दोस्तों मेरे हिसाब से मैच जब हो जाएगा तो ये हमें पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.